Good morning friends, welcome to Solarpedia. ये एक सीरीज़ है जिसमें बहुत सारे एपिसोड्स हमने किए, आपको सोलर के बारे में हम लोगों ने बताया। आज मैं आपको net metering के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। बहुत सारे सवाल आप लोगों के हैं, बहुत सारे मिथ्स भी हैं आप लोगों की इस net metering को लेके। तो आ, सबसे पहले मैं सीक्वेंस वाइज बताऊंगा आपको कि सोलर मीटर क्या होता है, सोलर मीटर के बेनिफिट्स क्या हैं और सोलर मीटर के मैक्सिमम बेनिफिट्स आप कैसे ले सकते हो। तो दोस्तों, सोलर मीटर एक ऐसा प्रावधान है, एक ऐसा बिलिंग अरेंजमेंट है गवर्नमेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के बीच और कस्टमर के बीच, जिसमें आप सोलर की एक्सेस सोलर की जनरेशन को सरकार को देके अपने इलेक्ट्रिसिटी बिल को कम कर सकते हो। ये कैसे होता है मैं आपको विस्तार से समझाने की कोशिश करता हूं। जैसे आपका पूरे दिन का आपका जो कंजम्पशन है यूनिट्स का वो पंद्रह यूनिट है, लेकिन आपका आपकी जो सोलर जनरेशन आ रही है वो पच्चीस यूनिट आ रही है या छब्बीस यूनिट आ रही है। तो ये जो दस यूनिट या ग्यारह यूनिट एक्सेस बिजली आपकी जनरेट हो रही है वो नेट मीटर के थ्रू सरकार को दी जाती है और वो ये सारा प्रावधान एक बिलिंग अरेंजमेंट है जो नेट मीटर के थ्रू ही होता है। नेट मीटर एक टू वे इलेक्ट्रिसिटी अरेंजमेंट है जहां पे नेट मीटर आपकी बिजली की कंजम्पशन को भी आ, नापता है और जो बिजली आप सरकार को देते हो वो भी नापता है, ताकि आपका जो बिजली का बिल है वो कम होता है। ये हो गई नेट मीटर की बात कि नेट मीटर होता क्या है। अब नेट मीटर, हर स्टेट की नेट मीटर की पॉलिसी अलग-अलग है। नेट मीटर की पॉलिसी दिल्ली में अलग है, यूपी में अलग है, मिजोरम में अलग है, वेस्ट बंगाल में अलग है। इसलिए जब भी आप कभी सोलर सिस्टम लगाएं तो ये जरूर आपको समझना चाहिए लोकल रेगुलेशंस क्या हैं, लोकल पॉलिसीज क्या हैं और नेट मीटर को लेके गवर्नमेंट की जो गवर्नमेंट के जो प्रावधान है वो क्या-क्या हैं। अब इसके अलावा जो बेनिफिट्स मैं आपको नेट मीटर के बताता हूँ, एक तो मैंने आपको बेनिफिट बताया कि बिजली का बिल आप कम कर सकते हो। दूसरा, क्लीन एनर्जी में आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सपोर्ट कर सकते हो, यूनिवर्स को सपोर्ट कर सकते हो। तो एक तो आप क्लीन एनर्जी जनरेट कर रहे हो, इलेक्ट्रिसिटी बिल ऑलरेडी कम कर रहे हो, फोसिल फ्यूल्स के ऊपर आपकी डिपेंडेबिलिटी कम हो जाती है। चौथा और पांचवा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। चौथा और पांचवा पॉइंट आपके बेनिफिट्स को ही दर्शाता है। मैंने मैं दोबारा से रिपीट करता हूं बेनिफिट्स का। आप क्लीन एनर्जी डेवलप कर रहे हैं, आप फोसिल फ्यूल्स के ऊपर डिपेंडेबिलिटी कम कर रहे हैं, ग्रिड के ऊपर अपनी डिपेंडेबिलिटी कम कर रहे हैं, आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल तो कम हो ही रहा है। दूसरी चीज ये कि आपको ये समझना बहुत जरूरी है कि आप सुबह छः बजे से लेके शाम के छः सात बजे तक आपकी जो कनेक्टिविटी सोलर की है उसको आप मैक्सिमाइज करें। जब आप मैक्सिमाइज कर दोगे और जो डाउन टाइम है जो सोलर सिस्टम का उसको आप अगर आप मिनिमाइज कर पाएं तो आप मैक्सिमम यूटिलाइज कर सकते हो अपने net metering पॉलिसीज का, net metering सिस्टम का, और रिड्यूस्ड इलेक्ट्रिसिटी आपकी मैक्सिमाइज मैक्सिमाइज हो जाएगी अगर आपका डाउन टाइम सोलर सिस्टम का मिनिमाइज हो जाए या जीरो हो जाए। ये आपको बहुत कम शब्दों में मैंने आपको net metering के बारे में बताया। ये मैं अगर स्टेट वाइज पॉलिसीज को लेके बैठूंगा तो हर एक एपिसोड में हर एक स्टेट की अलग अलग पॉलिसीज को मैं डिक्टेट कर सकता हूं। जैसे जैसे आपके सवाल, जैसे जैसे आपके क्वेश्चंस और आएंगे तो मैं डेफिनेटली उन क्वेश्चंस के ऊपर दूसरी वीडियोस भी जनरेट करने की कोशिश कोशिश करूंगा। लेकिन आज सिर्फ इतनी बात आप समझिए कि हर स्टेट का, हर यूनियन टेरिटरी की पॉलिसीज net metering को लेके अलग है। जब भी आप सोलर सिस्टम लगाएं तो प्लीज नेट मीटर की पॉलिसी और गवर्नमेंट के रेगुलेशंस को जरूर पढ़िएगा। धन्यवाद दोस्तों, मैं दोबारा आपसे Solarpedia में जरूर मिलूंगा।